किसान आंदोलन को 42 दिन हो गए, लेकिन अब तक कोई रास्ता नहीं निकला है 8 जनवरी को सरकार के साथ 9 राउंड की बैठक होने वाली है लेकिन उससे पहले सरकार पर दबाव बनाने के लिए किसान ट्रैक्टर रैली निकालने जा रहे है गुरुवार को दिल्ली की देहलीज पर किसान ट्रैक्टर परेड करेंगे किसानों का कहना है कि ये ट्रैक्टर रैली 26 जनवरी की ट्रैक्टर परेड का ट्रेलर है कुछ यू दिल्ली की चोहदी को ट्रैक्टर से नापनी की तैयारी चल रही है किसानों की सरकार तक अपने इरादों को और दमदार तरीके से पहुचाने के लिए धरती पुत्रों की फॉज ट्रैक्टर लेकर सड़क पर उतरने वाली है सरकार के साथ बाच्चित से पहले साथ जनवरी को सड़क पर ट्रैक्टर उतार कर ट्रेलर दिखाने वाले हैं किसान असल में तैयारी 26 जनवरी की है गरतंतर दिवस पर जब सरकारी परेट होगी राजपत पर तब किसान ट्रैक्टर रैली निकालने वाले हैं सुभे 11 से 12 बजे के बीच एक्सप्रेस वे पर किसान चार तरफ से ट्रैक्टर लेकर मार्च करेंगे यह यूँ कहिए कि ट्रैक्टर परेट की रिहसल करेंगे क्योंकि आंदोलित अंदाताओं को नौ राउंट की बैठक में भी कोई उम्मीद नहीं दिख रही है समझोते की 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेट में महिलाएं भी शामिल होने के लिए तैयार है हर्याना के गाउं में महिलाओं ने ट्रेक्टर दोडाना शुरू कर दिया है महिलाओं का साफ कहना है कि 26 जनवरी को वो खुद ट्रेक्टर ट्रॉलिया चला कर दिल्ली पहुचेंगी और राजपत पर परेट करेंगी हाला कि सरकार को मीध है कि 26 जनवरी से पहले आंदुलन खत्म हो जाएगा इस बीच आंदुलन को और जारत तेज करने की मुकमल तयारी है किसानों ने सडख पर अपने तंबू को इट और कंक्रीट से पका करना शुरू कर दिया है असल में किसानों के अगनी परिक्षा आस्मान भी ले रहा है सर्द रात में बारिश हो रही है सुभे में बारिश हो रही है लेकिन किसान भी अपने हक को पूरा होने तक पीछे हटने के लिए तयार नहीं है ब्योरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत वर्श परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्श पर झाल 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 झाल